हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार Rojgar with pramod YouTube channel पर। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, नवरात्र का पावन त्यौहार चल रहा है, पावन पर्व चल रहा है। तो इसी बीच माता जी का नाम लेकर स्टार्ट करेंगे हम लोग आज का अपना क्लास करंट अफेयर का धुआं धुआं करेंगे। दोस्तों बेहतरीन क्वेश्चन का सेट है, आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग पूरा वीडियो पूरा देखिएगा। आशा करता हूँ यह आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो चलिए दोस्तों, देरी ना करते हुए एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए जय माता दी, और स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पर एक मोटिवेशन कोट दिख रहा है। मोटिवेशन कोट आज का दोस्तों मोटिवेशन कोट है, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, ईश्वर का दिया कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, हार को लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता, जीत का कोई विकल्प नहीं होता। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। अभी आ, आज का हमारा यह एक क्वेश्चन है, विश्व रेबीज दिवस 28 सितंबर को मनाया गया। विश्व रेबीज दिवस 28 सितंबर को मनाया गया। भारतीय रेलवे ने उन नौ चार सौ संतानवे स्टेशनों को बनाया दिव्यांगजनों को दिव्यांगजनों के अनुकूल। डीआरडीओ ने V S H O R A D S missile का किया सफल परीक्षण। 28 सितंबर 2022 को मनाई गई भगत सिंह की 115वीं जयंती। भारत और नीदरलैंड ने दिया द्विपक्षीय फास्ट ट्रैक तंत्र को औपचारिक रूप। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने खोली एथी, एथिकल हैकिंग लैब। झूलन गोस्वामी ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से लिया संन्यास। चंडीगढ़ हवाई अड्डे का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा रखा गया। भारतीय रेल भारतीय उर्वरक कंपनियों ने किया कनाडा की कंपनी को कैम्पोटेक्स के साथ समझौता। मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन सलमान बने सऊदी अरब के प्रधानमंत्री। और इसी के साथ दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने यह है, किस महिला क्रिकेटर ने सितंबर 2022 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, इन चारों विकल्प में से आपको बताना है कौन सा इसका विकल्प बिल्कुल सही है। तो मेरे दोस्तों आप लोग जानते हैं कि अभी हाल ही में भारतीय महिला खिला क्रिकेटर खिलाड़ी ने संन्यास लिया है, जिसका नाम है झूलन गोस्वामी। झूलन गोस्वामी ने भारतीय टीम से स, स, क्रिकेट की टीम से संन्यास ले लिया है। आप लोग जानते हैं झूलन गोस्वामी एक बॉलर थी। वनडे में सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड भी झूलन गोस्वामी के नाम है। ठीक है दोस्तों, पर अगला अगला क्वेश्चन आपके सामने यह है, केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने नरेंद्र सिंह तोमर 27 सितंबर 2022 को जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए कौन से देश पहुंचे? तो आपको बता, आप लोग यहाँ पर एक बात आप लोग याद रखेंगे कि केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री, कृषि और किसान कल्याण मंत्री कल्याण मंत्री कौन है? तो आप लोगों को याद रखना है, कृषि कल्याण मंत्री जो हैं वह हैं नरेंद्र तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर, नरेंद्र सिंह तोमर। इस बात को आप लोगों को याद रखना है। और यह जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए कौन से देश पहुंचे हैं? तो दोस्तों यह पहुंचे हैं इंडोनेशिया में, इंडोनेशिया में पहुंचे हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के में भाग लेने के लिए नरेंद्र सिंह तोमर ने। अगला प्रश्न आपके सामने यह है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने सितंबर 2022 में साइबर सुरक्षा उत्कृष्टता केंद्र सी सी ओ ई हैदराबाद में एथिकल हैकिंग लैब का उद्घाटन किया? चलिए इसमें आपको बताना है कौन सा इसका विकल्प सही है। तीसरा प्रश्न आपके सामने यह है, तो दोस्तों तीसरा प्रश्न का उत्तर है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। तीसरा प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? Union bank of India. अगला प्रश्न आपके सामने, सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत-, राज्य मंत्री प्रतिमा भौमिक ने सितंबर 2022 में एक भारतीय सांकेतिक भाषा शब्दकोश मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। एप्लीकेशन का नाम क्या है? आपको बताना है कि इस एप्लीकेशन का नाम क्या है। ठीक है दोस्तों, एप्लीकेशन का नाम क्या है? तो मेरे दोस्तों एप्लीकेशन का नाम है, एप्लीकेशन का नाम है साइन लर्न। क्या है दोस्तों? साइन लर्न। इसका पहला विकल्प सही होगा। अगला प्रश्न आपके सामने यह है, निम्नलिखित में से किस बैंक ने सितंबर 2022 में अपने सह ऋण पोर्टफोलियो को विकसित करने के लिए यूबी, यूवी जिसे पहले क्रेड, क्रेड, क्रेड एवेन्यू के नाम से जाना जाता था, निम्न में से किस बैंक ने यूवी के साथ भागीदारी किया है? इसका आपको उत्तर बताना है। तो इसका सही उत्तर है मेरे प्यारे दोस्तों भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय स्टेट बैंक इसका सही उत्तर होगा। आप लोग जानते हैं यूवी का, आप लोग इसको भी याद रखिएगा, यूवी के संस्थापक और सीईओ हैं गौरव कुमार। यूवी के संस्थापक और सीईओ कौन है दोस्तों? गौरव कुमार। और यूवी का स्थापना होता है सन 2017 में। सन 2017 में भारतीय स्टेट बैंक की बात करें दोस्तों तो भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना होती है 1 जुलाई 1955 में। भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना कब होती है दोस्तों?
एक जुलाई 1955 को स्थापना होती है और इसके अध्यक्ष हैं दिनेश कुमार खारा। दिनेश कुमार खारा भारतीय स्टेट बैंक के अध्यक्ष हैं और भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय भी आप लोग याद रखिएगा, भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय है मुंबई। ठीक है दोस्तों, तो इतनी बात आप लोगों को याद रखनी है। अगला प्रश्न आपके सामने यह है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी किस भारतीय प्रौद्योगिकी किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी ने विज्ञान इंजीनियर विज्ञान इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में अनुसंधान और विकास गतिविधियों को दूर करने के लिए N N H P C limited के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो आपको बताना है कौन सा यह आईआईटी है। इन चारों में से एक विकल्प सही है दोस्तों, आपको बताना है कौन सा इसका सही विकल्प होगा। तो छठवां प्रश्न आपके सामने यह है और छठवें प्रश्न का इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह है जम्मू कश्मीर, आईआईटी जम्मू, आईआईटी जम्मू। आप लोग इसको भी याद रखिएगा। N H P C, N H P C का जो मुख्यालय है दोस्तों वह है हैदराबाद। एन एच पी सी का मुख्यालय कहाँ है? हैदराबाद में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने यह है, सितंबर 2022 में कर्मचारी राज्य बीमा निगम ई एस आई सी का महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? एक बार इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइए, कौन सा उत्तर है इसका, सही विकल्प कौन सा है? कर्मचारी राज्य बीमा निगम का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है, इसका उत्तर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है राजेंद्र कुमार। सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? राजेंद्र कुमार। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके सामने यह है, भारतीय रेलवे ने सुगम्य सुगम्य में भारत अभियान के तहत देश भर के रेलवे स्टेशनों पर लिफ्ट और एस्केलेटर लगाकर चार सौ संतानवे रेलवे स्टेशनों को दिव्यांगजन, वृद्ध और बच्चों के अनुकूल बनाया है। सुगम्य भारत अभियान डैश किसमें शुरू किया शुरू किया गया था? यानी आपको बताना है सुगम्य भारत जो ऐप, सुगम्य भारत जो अभियान है दोस्तों वह कब शुरू किया गया था? सुगम्य भारत अभियान कब शुरू किया गया था इसका आपको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों वह है 2015। सुगम्य भारत अभियान का शुरुआत जो हुआ था दोस्तों वह सन 2015 में हुआ था। चलते हैं अगला प्रश्न पर, और अगला प्रश्न आपके सामने यह है, अगला प्रश्न आपके सामने है, विश्व रेबीज दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर जरूर बताइए कि विश्व रेबीज दिवस कब मनाया जाता है। विश्व रेबीज दिवस दोस्तों कब मनाया जाता है?
तो इसका जो सही उत्तर है दोस्तों यह है 28 सितंबर। कब है? 28 सितंबर। विश्व रेबीज दिवस 28 सितंबर को मनाया जाता है और पहली बार यह विश्व रेबीज पहली बार रेबीज दिवस मनाया गया था 28 सितंबर 2007 को। ठीक है दोस्तों, और 2022 में इसका थीम क्या है? One health zero death. One health zero death 2022 का विश्व रेबीज दिवस का थीम है और 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस मनाते हैं। अब रेबीज का बात आया है दोस्तों, तो रेबीज के टीके का खोज किसने किया था? एक बार आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, रेबीज के टीका का खोज किसने किया था? कुत्ता के काटने से रेबीज नामक बीमारी होती है और इसके टीके का खोज किया था लुई पाश्चर। किसने? लुई पाश्चर। अब आप लोग इसको भी बताइए कि लुई पाश्चर ने और किस चीज़ का खोज किया था? लुई पाश्चर ने और किस चीज़ का खोज किया था? आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताएंगे। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने यह है, डीआरडीओ ने 27 सितंबर 2022 को उड़ीसा के तट पर चांदीपुर में very short range air defence system V S H O R A D S missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन उपरोक्त कथन के संबंध में सही है? तो पहला कथन है V S H O R A D S एक man portable air defence system है। दूसरा कथन है इसे डीआरडीओ के हैदराबाद स्थित रिसर्च सेंटर इमरत आरसीआई द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन डिजाइन और विकसित किया गया है। तीसरा कथन है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन बोले तो डीआरडीओ, डीआरडीओ का पूरा नाम होता है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की स्थापना 1980 में हुई थी। आपको बताना है इन तीन तीन कथनों में से कौन सा कथन सही है। तो इसका जो सही विकल्प है दोस्तों वह है एक और दो। एक और दो कथन एक और दो बिल्कुल सही हैं। कथन नंबर तीन जो है रक्षा अनुसंधान विकास संगठन यानी डीआरडीओ की जो स्थापना है दोस्तों 1980 में नहीं हुआ था, यह हुआ था एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन। डीआरडीओ का स्थापना कब हुआ था दोस्तों? एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को हुआ था। एक जनवरी एक, एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को डीआरडीओ की स्थापना होती है और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो नई दिल्ली में डीआरडीओ की मुख्यालय है। और अध्यक्ष की बात करते हैं दोस्तों तो समीर बी कामत इसके अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ के अध्यक्ष समीर बी कामत। इसका आदर्श वाक्य क्या है? शक्ति का स्रोत विज्ञान है। शक्ति का स्रोत विज्ञान है। इस बात को आप लोगों को याद रखनी है।
अगला प्रश्न आपके सामने यह है, रक्षा उत्पाद कंपनी साब ने घोषणा की है कि वह 27 सितंबर 2022 को भारत में अपने कार्ल गुस्ताफ गुस्ताफ यम फोर हथियार प्रणाली का निर्माण करेगी। तो सब कंपनी का मुख्यालय कहाँ है? आपको बताना है कि जो कंपनी है सब, उसका मुख्यालय कहाँ पर है। सब कंपनी का मुख्यालय कहाँ पर है, इसका आप लोगों को उत्तर बताना है। तो एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि सब कंपनी का मुख्यालय कहाँ है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सब कंपनी का जो मुख्यालय है वह है स्वीडन। कहाँ पर है? स्वीडन में। तो इसको आप लोग याद रखेंगे, सब कंपनी का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? स्वीडन में। अगला प्रश्न आपके सामने ये है, भगत सिंह ने, भगत सिंह की जयंती किस दिन मनाई जाती है? भगत सिंह, भगत सिंह की जयंती किस दिन मनाई जाती है? भगत सिंह की जयंती किस दिन मनाई जाती है? इसका कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइए कि इसका सही उत्तर क्या होगा। भगत सिंह की जयंती दोस्तों मनाई जाती है कब? तो 28 सितंबर को भगत सिंह की जयंती मनाई जाती है। आप लोग इसको याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा, भगत सिंह की बात करते हैं दोस्तों, तो भगत सिंह ने एक संगठन, एक गठन, एक संगठन की स्थापना किए थे जिसका नाम था Hindustan Republican Association. Hindustan Republican Republican Association. तो इसकी स्थापना कौन किए थे? तो आप कहेंगे भगत सिंह। कब? अगर सन की बात करते हैं दोस्तों, तो सन की बात करते हैं तो सन 1928 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना भगत भगत सिंह के द्वारा किया जाता है। कब? सन 1928 में। इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो इतने क्वेश्चन थे आज की, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों, समझ में आया है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाइए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए जिससे कि अधिक से अधिक संख्या में लोग हमारे साथ जुड़ सके और अपनी तैयारी को मजबूती दे सकें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।